औस्ट्रेलिया बनाम श्रिलंका के बीच खेले गए दूसरे और अंतिम टेस्ट मुखाबले को श्रिलंका ने पारी और 49 रनों से अपने नाम करते हुए एतिहां से टेस्ट मैच जीता आपको बता दें कि श्रिलंका की टीम ने श्रिलंका में चल रहे आर्थिक संकट के बीच औस्ट्रेलिया के खिलाफ दो मैचों की टेस्ट सीरीज को एक-एक से बराबर किया इस मुखाबले के सबसे बड़ी हीरो रहे बलेबास दिनेश चांदिमल जिन होनी 206 रनों की नाबाद पारी खेलते हुए अपनी टीम को 554 जैसे विशाल स्कोर तक पहुँचाया दिनेश चांदिमल ने अपने टेस्ट करियर का पहला 12 शतक लगाया जिसके बलबूते श्रिलंका की टीम औस्ट्रेलिया को दूसरे टेस्ट मैच में हराने में सक्षम रही लेकिन इस टेस्ट मैच की दूसरी पारी में एक ऐसा वाक्या देखने को मिला जिसने कुछ समय के लिए सभी का ध्यान अपनी और खीच लिया आपको बता दे कि ये वाक्या श्रिलंका की बल्लेबाजी के दौरान हुआ जब दिनेश चांदीमल बल्लेबाजी कर रहे थी तो उन्होंने आस्ट्रेलियाई तेज गेंबाज मिचल स्टार्क की गेंद पर इतना लंबा छखका लगाया सीधा स्टीडियम को चीरती हुई सड़क पर जा गिरी और उस सड़क से गुजर रहे तीन चार लड़कों में से एक लड़के को जाकर गेंद लग गई जैसे ही गेंद उस यूवक को जाकर के लगी ये मनजर कैमरे में रिकार्ड हो गया आपको बता दें कि इसके बाद उस यूवक ने गेंद मैदान में वापस फेक दी हाला कि इस टेस्ट मैच के खत्म होने के बाद ये वीडियो सूशल मीडिया पर लगातार सुर्खें बट दिखाई दिया अब अगर बात करें चांदी मल की बल्लेबाजी की तो बता दें कि चांदी मल ने इस मुकाबले में 326 गेंदों का सामना करते हुए 206 रनों की ताबर तोड़ पारी खेली इस दोरान बल्लेबाज ने 164 और 5 छक्के भी लगाए आपको बता दें कि आस्ट् 90 रनों की बड़त का पीछा करते हुए आस्ट्रिलिया की टीम 151 रनों पर ही धेर हो गई और श्रिलंका ने ये मुकाबला पारी और 49 रनों से अपने नाम किया आपको बता दें कि दिनेश चांदी मल को उनके जबरदस्त प्रोदर्शन के चलते मैन अफ दि मैच का खिताब भी मिला इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया के साथ